हेलो जी वेलकुम बेक तो मैं चनल कैसे आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और आज मैं आप साथ शेयर कर रही हूं ब्रेकफास्ट और लंच का रूटेन तो ये मैंने सोया बीन को रात कोई भीगने डाल दिया था और अभी इसे मैंने उबाल लिया है और अभी को छिल लिया है इसको मैं कुछलों पुन्डी में कोट लोंगी और ये मैंने लिया है प्यास रे मिर्च और टल माटर तो स्कुछम में एक बहुद्प अब मैं इस्में डाल दी हूं च्छोंक तेल और दूसरी साइड में ये करवा लाकस्सоп की तो ये मैं बना रही हूं इस मेरा लग जाएगा तड़का और तड़का वही सिंपल अभी तेल गर्म हो गया है इसमें मैं डाल रही हूं जीरा और साबुत धनिया और जो अधरक लसुन को मैंने खुटा था वो इसमें में एड कर ली हूं और फिर यह थोड़ा सा गॉल्डन हो गया तो इसमें अब मैं डा प्याज हमारा गॉल्डन हो चुका है अब हमें इसमें एड कर रही हूं स्वाद के अनुसारा नमक खल्दी पाउडर थोड़ा सा गरम मसाला और इसमें अब टामाटर दालेंगे और इनको थोड़ी दिर के लिए पका लेंगे अब मैंने जिसमें अधरा कुलस्वीन फुतादा उसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसमें यह डाल रिंग और इसको धक के थोड़ ज़र पकाऊंगी उत्ती देर में हमारी यह फैनी डी बन के त्यार है इसमें डेक फास्ट में खाएंगे और यहां पर टामाटक भी अच्छे से कल गए है अब मैं इसमें डालूंगी सोया बीन और अब इसको अच्छे से इसमें मिक्स करके दूसरी साइड वाली कैस में रख दूंगी वहां पर इसमें अच्छे से उबाल लाना है और यहां पर मैं बना लूँगी फुलके और यहां पर मेरी सबची सुबही बन जाती है और वो लंच में भी हम लोग पही खा लेते हैं और बस लंच में फिर हमें सिर्क फुलके लगाने होते हैं और बस तो प्रिक्फास्ट और लंच मेरा पठ्थे सुबही बन जाता है और बस्टावशबंग्स प्रिक्वाशबंग्स और इसी तरह से मेरे सारे फुलके भी बनके अब त्यार है और हस्बन की फूजा भी हो गई अब हम करेंगे ब्रेकफास्ट और यह देखिए यह मेरी सबजी बनके त्यार है और अब मैं इसमें एड़ करने हूं हर आधनिया मैं हरा दिनियों को भी एक मिनट के लिए पकाती भखके और अब सब्जी बनके त्यार है अब मैं टीफिन पैक कर लोंगी और जितनी देर में टीफिन पैक होगा उत्ती देर में मैं चाय भी बना लोंगी दूसरी सब्सक्राइब मैं यह चाय भी रख ली है और सच बताओं तो अभी मेरा नहाना धोना कुछ नहीं हुआ है अभी सफाई भी नहीं हुई है और तो सबसे पहले में लंच ही बनाती हूं उनका और ब्रेकफास्ट तो बस उनके जाने के बाद ही अब सारे काम मेरे होंगे और टिफिल में मैंने डारा था सबसे पहले सबजी उसके बाद फीर रोटिये उसके बाद फीर ये अचार और सलाब और हमारा सुबे का ब्रेकफास्ट कैसा होता है वो मैं आपको दिखाती हूं बिल्कुल सिंपल सा होता है ये तो हो गया लंच और अभी मैं हस्बेन की ब्रेकफास्ट की थाली लगा रही हूं एक कटोरी में मैंने ये डाली है सोया बिन की सबजी सलाद है थोड़ी सी ये फेननी है और ये चुहारे का आचार है और ये फुलके तो ये है हस्बेन का ब्रेकफास्ट और अभी मैं खाऊंगी बाद में और चाए भी मेरी बनगी है अभी चाए में पियोंगी और ये मैंने शेयर किया अपना अर्ली मॉर्णिंग का रूटीन तो व्यूडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत पूलिएगा एंड थैंक्स पूर वाचिंग मिलेंगे एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई और गर्मा गरम चाए बनके त्यार है आप लोग भी पीलीजिए